नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Anjali News Corner में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। सबने चाहा कि उसे हम ना मिले, हमने चाहा उसे गम ना मिले। अगर खुशी मिलती है उसे हमसे जुदा होकर, तो दुआ है खुदा से कि उसे कभी हम ना मिले। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब। जिस तरह लोग स्वर्ग तो जाना चाहते हैं लेकिन मरना नहीं चाहते, उसी तरह लोग कामयाब तो होना चाहते हैं पर रिस्क नहीं लेना चाहते। सुना है नींद ज़्यादा लेने लगे हो, मंजिल ख्वाब बनकर रह जाएगी, बिस्तर से इतना भी प्यार मत करो। लोग सफलता तो पाना चाहते हैं लेकिन इसकी प्रोसेस से नहीं गुजरना चाहते। दो चीज़ें आपको हमेशा मोटिवेट करेंगी, आपके हालात और आपके माता-पिता। जब भी हौसला डगमगाने लगे तो इनको याद कर लेना, अपने आप मोटिवेट हो जाओगे। कामयाबी का रास्ता ही नाकामयाबी से होकर ही गुजरता है। अगर आप में नाकामयाबी झेलने की ताकत है तो ही इस रास्ते पर चलें, वरना कोशिश करना बेकार है। सफलता हासिल करने वाले लोग नकारात्मक लोगों के बीच में नहीं रहते। अगर आपको सफलता हासिल करनी है तो उन लोगों के बीच में रहे जो सफल है और सफलता की राह पर है। बिना सफल हुए और बिना शिक्षा के किसी ने सफलता हासिल नहीं की। आपकी ज़िंदगी में लिए हुए फैसले ही आपकी ज़िंदगी की दिशा को तय करते हैं। आपके विचार आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं, इसलिए अपने दिमाग में ऐसे विचार रखें जो आपको सफल बनाएं, ना कि बल्कि आपके खिलाफ काम करें। डिग्री पर नहीं, अपनी स्किल्स पर काम करें, क्योंकि कॉलेज लाइफ के बाद आपकी स्किल्स ज़्यादा काम आएंगी, ना कि डिग्री। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है लकी जो कलर है वो सफ़ेद और यानी कि वाइट कलर बन रहा है और जो लकी नंबर भाग्यशाली अंक है नंबर पाँच रहेगा आज के दिन के लिए। सितारे कहते हैं कि आपके आसपास के जो लोग हैं उनमें काफ़ी बदलाव नजर आएगा आपको, जो आपको मानसिक रूप से काफ़ी कमज़ोर बना सकता है। आज आपको ऐसा लगेगा कि आपने तो इसको कुछ और समझा हुआ था लेकिन ये तो कुछ और निकला। ऐसी चीज़ें आज आपके साथ हो सकती हैं। अपनी बातों के लिए औरों पर ज़्यादा निर्भर मत रहिएगा। बढ़ता खर्चा भी चिंता का कारण बन सकता है, लेकिन फिलहाल खर्चे हुए पैसों की ज़रूरत से ज़्यादा चिंता मत कीजिए। भविष्य में ज़्यादा पैसा कमाने के मौके उपलब्ध होंगे। आपकी जो मेहनत है वो भविष्य में काफ़ी ज़्यादा रंग लाएगी। और हाँ, जिन लोगों को नौकरी नहीं मिल पा रही थी उनके लिए भी अब स्रोत खुल जाएंगे, आपको नौकरी मिल सकती है।
इसके साथ ही जो लोग एक्टिंग में अपना जो है करियर ढूंढ रहे हैं उनके लिए जो दिन बहुत ही शुभ रहेगा और जो लोग ऑलरेडी इस चीज़ में हैं, फील्ड में हैं, उनके लिए भी दिन खास रहेगा। घर परिवर्तन संबंधी कोई प्लानिंग्स बन रही है तो उसे अंजाम देने के लिए उचित समय है। किसी भी काम में घर के वरिष्ठ लोगों की सलाह ज़रूर लीजिएगा और उस पर अमल भी करना पड़ेगा। आपके लिए बहुत ही लाभदायक स्थितियां बनी हुई हैं। आज कहीं भी इन्वेस्टमेंट करने में ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत है। किसी नज़दीकी मित्र की वजह से आज कोई नुकसान हो सकता है, ऐसी शंकाएं बन रही हैं, इसलिए भावुकता में आकर कोई भी फैसला मत लीजिएगा। अपनी फिजूल खर्ची पर अंकुश लगाकर रखना बेहद ज़रूरी रहेगा आज के लिए। फिलहाल हर बात आपके मन के अनुसार तो हो रही है। इस स्थिति का अधिक ज़्यादा फायदा उठाकर भी लक्ष्य को पूरा करने की कोशिश करें, लेकिन ये सब चीज़ें हैं आप में से कुछ लोगों के लिए आज होती नजर आएंगी। ये आपके मन के अनुसार हर काम होगा। आपके प्लानिंग्स को अमल में लाने के लिए औरों के द्वारा सहयोग भी आसानी से मिल सकता है किसी भी प्रकार का। आज काम से जुड़ी सारी तकलीफें कई लोगों की दूर हो सकती हैं, लेकिन साथ में आपको जो है रिस्क लेकर चलना पड़ेगा। आप अपनी किसी नेगेटिव आदत को छोड़ने का संकल्प करेंगे और इसी कार्य में घर के बड़े बुजुर्गों का भी बहुत ही ज़्यादा आशीर्वाद आपके लिए बहुत ही सुखमय और आनंदमय लेकर आएगा। स्टूडेंट्स को भी कैरियर से रिलेटेड किसी समस्या का समाधान मिलने से बहुत ही ज़्यादा राहत मिल सकती है, सुकून मिल सकता है। अगर किसी प्रकार का ऋण लेने की प्लानिंग्स बना रहे हैं, लोन लेने की, तो उसे स्थगित करने में ही भलाई होगी अभी, क्योंकि इसको चुकता करना इस समय बहुत ही मुश्किल हो सकता है आपके लिए। तो आपको अपनी चीज़ें पहले देखनी चाहिए, फिर ही कोई फैसला लीजिएगा। आपके कुछ अपने ही लोग आपके लिए परेशानी का कारण बन सकते हैं। आज आप किसी की आंखों में खटक सकते हैं। किसी पर भी आंखें बंद करके, आंखें मूंद कर भरोसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा। आज आपको अपने काम खुद करने चाहिए। हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बिजनेस और करियर की। तो आज ऑफिस और दुकान के स्टाफ पर कड़ी नज़र ज़रूर रखें। इनकी मिली भगत आपके लिए नुकसानदायक हो सकती है। साथ ही में अपने इम्पोर्टेंट कागजात और दस्तावेजों को संभाल कर रखना होगा। आज ऑफिस में जो है कुछ राजनीतिक वातावरण जैसा माहौल भी बन सकता है, तो आपको कुछ अच्छा नहीं लगेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, आपके मन में ये सवाल आता रहेगा। लेकिन ये हर तरफ होता है, कोई बात नहीं, आप इन सब चीज़ों से निकल ही आएंगे। फिलहाल नौकरी में बदलाव लाने की कोशिश अभी मत कीजिएगा, जो जैसा चल रहा है अभी वैसा ही चलने दीजिए, तो आपके लिए बेटर रहेगा। इसी के साथ ही आज व्यवसायिक गतिविधियों के लिए आपने जो लक्ष्य निर्धारित किया है उसके लिए अभी और भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी आपको।
दूर दराज के अपने संपर्क सूत्र में और भी ज़्यादा मजबूती लाने की कोशिश करनी होगी। सरकारी सेवा वाले लोगों का काम जो है वो ज़्यादा रहेगा, यानी कि जो गवर्नमेंट जॉब कर ले, करते हैं उनके ऊपर काम का काफ़ी ज़्यादा भार देखने को मिल सकता है। करियर से रिलेटेड फैसला लेते समय सोच समझ कर लें, वरना आपको पछताना भी पड़ सकता है। इसी के साथ ही आज जो लोग कैरियर से रिलेटेड IT field में जाना चाहते हैं उनके लिए जो दिन है वो ठीक ठाक ही बना रहेगा। कई लोगों को जो है अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और कई लोग मायूस भी हो सकते हैं, लेकिन चिंता का विषय ये नहीं है, आपको मौके मिलते रहेंगे। अब आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं आज की जो है लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ कहती है कि पारिवारिक और व्यवसायिक जीवन में बेहतर तालमेल बिठाकर रखना पड़ेगा आपको। प्रेम संबंधों को मर्यादापूर्ण रखना यह अब आपकी जिम्मेदारी है और इसको कैसे निभाना है ये आप पर डिपेंड करता है। रिलेशनशिप से जुड़ी कोई तकलीफ कई लोगों की बढ़ सकती है और जिससे जो है मानसिक तनाव, चिंता वगैरह बढ़ सकती हैं और भविष्य भी आपको ऐसा लगेगा कि जैसे सुरक्षित नहीं है। इस तरह की फीलिंग्स आपके मन में उठ सकती हैं। रिलेशनशिप से जुड़ी बातों में कई लोगों को प्रगति भी देखने को मिल सकती है। पति पत्नी के बीच में अगर कोई गड़बड़ है तो आपको खुद को सुलझाना होगा, बाकी ठीक ठाक रहेगा, बाकियों के लिए मधुर रहेंगे। लेकिन व्यवसाय की टेंशन को घर पर हावी मत होने दीजिएगा। इससे जो है आपके घर पर, आपके बच्चों पर, आपके पार्टनर पर असर देखने को मिल सकेगा और जिससे जो है घर में अशांति रह सकते हैं, सभी टेंशन में आ सकते हैं। तो चिंता मत कीजिए, व्यवसाय की जो टेंशन है वो जल्दी ही दूर होगी। बस आपको घर में जो है वो माहौल जो है नॉर्मल बनाकर रखना होगा। अब आगे चलते हैं और बात करते हैं स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य कहती है आपके बारे में कि घर के वरिष्ठ व्यक्तियों के साथ जो है आपको घुल मिलकर रहना चाहिए। अगर उनका स्वास्थ्य ढीला है तो ध्यान रखिए, उनसे सुख दुख साझा करें। डायबिटिक के लोग भी लापरवाही बिल्कुल भी मत बरतिएगा। इसी के साथ ही आज स्वास्थ्य कई लोगों का बहुत ही बढ़िया भी कहा जा सकता है। कई लोगों को पेट और छाती से रिलेटेड विकार हो सकते हैं बड़ी मात्रा में। साथ में सिर दर्द, थकान जैसी परेशानी हो सकती है। वर्तमान मौसम से अपना आपको बचाव करना ही होगा। सर्दी जुकाम जो है वो तो ठीक है, आपको करना ही उससे बचाव, लेकिन समय की जो अभी फ़िलहाल माहौल चल रहा है उसको देखते हुए आपको अपनी सुरक्षा स्वयं करनी होगी। तो चलिए अंत में बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको सुंदरकांड का पाठ अवश्य पढ़ना चाहिए। अगर आप ये नहीं पढ़ सकते तो आपको जो है श्री रामचंद्र की जो कोई भी उसे रिलेटेड साखी, कहानी वगैरह हिस्ट्री है वो ज़रूर पढ़नी चाहिए। इससे जो है आपको काफ़ी अच्छी शिक्षा मिलेगी और आपकी मानसिक शांति है वो ठीक हो सकती है और कोई चीज़ का हल नहीं मिल पा रहा था तो वो भी मिल सकता है। साथ में आ, कोई अगर आप सत्संग वगैरह सुनते हैं तो उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। सुनकर जो है आपके अंदर काफ़ी चेंजेस आएंगे, आप उस चीज़ को अमल में लाएंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।